और जाते जाते आपको एक update देता जाओं, आज जब मैंने इस illegal house arrest के बारे में और LG साहब के मनमानियों के बारे में statements देना शुरू किया, तो आज दुपहर में एक अधिकारी मेरे पास बेजे जाते हैं, उन्होंने मुझे ये कागस थमाया, जो की एक agreement है और एक bond भी है पैसे के साथ, अब देखियेगा वो क्या कहते हैं, इस पर मुझे साइन करना है, that I undertake that I will not make any comments or issue statements or make public speeches, hold, participate in public assemblies, any activity related to recent events in lay district at present time, since it has potential for endangering peace. और आगे जाके कहते हैं कि, that the symbolic fasting, if any, will be held within the Hyal campus only, और मेरा signature चाहते हैं, यानि कि मैं अपने हाथों article 19 के जो मुझे freedom of expression, freedom of movement दिया जाता है, वो उनके हवाले करूँ, मैं अपने आपको अधिकारों से one-ship करूँ, और फिर उसके ऊपर वो चाहते हैं कि, मैं 40 और 10, 50,000 का पैसा भी बरूँ, bond भी, तो मैंने उन अधिकारी साहब से कहा कि, अगर मैं इस पे signature नहीं करता हूँ, तो क्या होगा, तो वो बोले, तो आपका detention हो सकता है, तो मैंने कहा, ये तो सबसे अच्छी बात होगी, मैं तो खुशी खुशी आपके जेल में जाना चाहूँगा, अरे साहब जो आदमी खारदूंगला के माइनस 40 में मरने से नहीं डरा, वो आपके detention से डरेगा, और उससे भी ताजा अपडेट आपको एक दूँ, जो मुझे अभी अभी मिला, रात को कोई 9 बजे, इस agreement पर sign करने को भाद दे करने के लिए, हमारे स्कूल के दीन, मासूम, युवा, शिक्षकों को, जिनका कोई दोश नहीं है, ठाने ले गए हैं, और उनको सताया जा रहा है, ताकि उनको बचाने के लिए मैं ये sign करूँ, तो ये हतकंडे हमारे LG साहब अपना रहे हैं, यूटी परशासन को चलाने के लिए, LG साहब इस दर पर तो मैं कहूँगा, आप बहुत महनत कर रहे हैं, लदाक जैसे शांत शेत्र में भी, मिलिटेंसी का भीज बोने के लिए, जिस तरह आपने नौजवानों को बेरोजगार रखा है, फिर उन पर एक के बाद एक जुल्म, सितम, ढाये जा रहे हैं, ऐसा हो भी सकता है, मगर याद रखिएगा, हम आपको कामियाब नहीं होने देंगे, और मैं ये भी कहना चाहूँगा, आज मजबूर हूँ, सोच भी नहीं सकता था कि मैं ऐसा कहूँगा, कि इस यूटी, आज के यूटी से तो हम जम्मू कश्मीर में ही बहतर थे, मगर ये भी बताओं कि कल का यूटी मुझे उम्मीद है कि बहुत ही सुनेरा यूटी लादाक होगा, और एल जी साहब आपको ये भी बता दूँ कि इस इगो वार में आपने मुझे हाउस अरेस्ट में तो रखा है, आपने बीस, पंदरा पुलिस कर्मी यहां तैनात किये हैं, आपको ये खयाल है कि ये पुलिस के नौजवान कितने पिस रहे हैं, ये तीन रातों से माइनस बीस में इधर चक्कर लगा रहे हैं, बिना किसी टेंट के, बिना किसी हीटिंग के, उनका मिस्यू सोच सकते हैं, तो उनका वेलफेर भी थोड़ा बहुत सोचते हैं, उनको कोई तंबू, टेंट, हीटर दे देते तो आपका बहुत महरबानी होता धन्यवाद